Hello friends, welcome back to my channel. तो फ्रेंड्स, आज मैं शेयर करने जा रही हूँ chiken liver की एक नई रेसिपी। तो वीडियो में मेरे साथ बने रहे। तो आइए वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं। तो इस रेसिपी को बनाने के लिए मैंने यहाँ पर लिया है दो मीडियम साइज़ की आलू, जिसको मैंने इस तरीके से छोटे-छोटे साइज़ में कट कर लिया है, और लिया है हाफ के जी मैंने chiken liver. तो chiken liver को भी अच्छी तरीके से धोकर मैंने इसको छोटे-छोटे पीस में काट लिया है। और लिया है मैंने यहाँ पर तीन मीडियम साइज़ के प्याज, जिसको मैंने लंबे लंबे स्लाइस में कट कर लिया है, और लिया है दो टमाटर। तो यहाँ पर हमारी पैन गरम हो चुकी है। अब इस पर डालेंगे एक बड़ा चम्मच सरसों का ऑयल, और फिर जब ऑयल गरम हो जाए तब डालेंगे हाफ टी स्पून जीरा और दो ड्राई सूखी मिर्च और एक तेज़पत्ता। तो इन सबको हल्का सा हम भुनेंगे। उसके बाद ऐड करेंगे एक बड़ा चम्मच अदरक लहसुन का पेस्ट और बारीक कटा हुआ प्याज। तो अब हम प्याज के कलर चेंज होने तक प्याज को थोड़ा सा फ्राई कर लेंगे। तो प्याज जब अच्छी तरीके से फ्राई हो जाए तब हम इस पर ऐड करेंगे कटे हुए टमाटर और आलू, और फिर डाल देंगे स्वाद अनुसार नमक। तो अब हम सारे चीज़ों को अच्छे तरीके से चलाकर मिक्स कर लेंगे और फिर गैस की फ्लेम को मीडियम कर देंगे और पैन को कवर करके हम इसे तीन से चार मिनट तक पका लेंगे ताकि आलू हमारे थोड़ा सा सॉफ्ट हो जाए। और बीच में आप एक दो बार चेक भी कर सकते हैं। तो तीन से चार मिनट पकाने के बाद यहाँ पर आप देख सकते हैं आलू हमारी सॉफ्ट हो गई है। तो अब हम इस पर ऐड करेंगे मसाला। तो मसाला में मैंने लिया है एक छोटा चम्मच हल्दी पाउडर, एक छोटा चम्मच मिर्ची पाउडर, एक छोटा चम्मच धनिया पाउडर और एक चौथाई चम्मच जीरा पाउडर। तो सारे मसाला डालने के बाद आप अच्छी तरीके से चलाकर सारे मसालों को अच्छे तरीके से आलू में मिक्स कर ले। उसके बाद हम इसी तरीके से एक मिनट के लिए मसालों को थोड़ा सा पका लेंगे। तो सारे मसालों को अच्छी तरीके से पकाने के बाद आप इस पर ऐड करेंगे हमारे चिकन की लीवर को, और फिर अच्छी तरीके से चिकन की लीवर को हम मसालों में मिक्स करेंगे। तो अच्छी तरीके से मसालों में चिकन की लीवर को मिक्स करने के बाद अब हम पैन को ढककर पाँच मिनट के लिए मीडियम फ्लेम में इसको पकने के लिए छोड़ देंगे। तो पाँच मिनट होने के बाद हमारी जो chiken liver है वो अच्छी तरीके से पक चुकी है और मसालों से ऑयल भी अलग हो गई है। तो अब हम इस पर ऐड करेंगे पानी और फिर डाल देंगे चार हरी मिर्च।
तो अब हम फिर से पैन को ढक देंगे और इसे मीडियम फ्लेम में तीन से चार मिनट के लिए पका लेंगे। तो दो से तीन मिनट होने के बाद हमारी chiken liver की पानी भी सूख चुकी है। तो यहाँ पर हमारी chiken liver बनकर बिल्कुल तैयार है। अब हम इस पर ऐड करेंगे बारीक कटा हुआ थोड़ा सा हरा धनिया और एक छोटा चम्मच garam masala. तो अब हरा धनिया और garam masala को अच्छी तरीके से ग्रेवी में मिक्स कर देंगे। तो ये हमारी chiken liver ki recipe बनकर तैयार है। चलिए इसको सर्व कर लेते हैं। तो फ्रेंड्स, ये हमारी chiken liver ki recipe बनकर तैयार है। तो ये रेसिपी एक बार ज़रूर ट्राई करें, बहुत ही ज़्यादा टेस्टी बनती है। और वीडियो देखकर अगर अच्छी लगे तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब भी करें। तो चलिए आज के लिए इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो पर, तब तक के लिए बाय।